Chhatarpur में हुई पत्थरबाजी की घटना के आज 21 दिन पूरे हो चुके हैं। बता दें आपको 21 अगस्त को पत्थरबाजी की घटना हुई थी कोतवाली थाने में, जिसके बाद हाजी Shahzad Ali की ये कोठी को ज़मींदोज़ कर दिया गया था और मिट्टी में मिलाने का काम प्रशासन ने किया था। इसके साथ ही यहाँ पे लग्जरी खड़ी ये कारें भी यहाँ पे बुलडोज़र द्वारा कुचल दी गई थी, जिसकी तस्वीरें आप देखिए कि 21 दिन बाद यहाँ पे किस तरीके का नज़ारा नज़र आ रहा है। ये तमाम चीज़ों को लेकर अब यहाँ पे Supreme Court से लेकर तमाम कोर्ट जो हैं वहाँ के लोग यहाँ पे आ रहे हैं और साथ ही यहाँ निरीक्षण कर रहे हैं और शहजाद हाजी अली के पक्ष में बात कर रहे हैं और कोर्ट में जाने की बात कर रहे हैं। इसी दौरान हमारे साथ MP Tak पर खास बात करने के लिए शहजाद हाजी अली की बेटी मौजूद हैं, जिनसे हम जानते हैं हाजी Shahzad Ali के बारे में, साथ ही जो घटना हुई है उससे भी थोड़ा सा बातचीत करते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम फ़ातिमा खातून है।
फातिमा, आपके पिता Shahzad Ali हैं।
जी।
जिस तरीके से पत्थरबाजी की घटना कोतवाली थाने में होती है, उनको यहाँ पे आरोपी बनाया जाता है, आप क्या कहेंगी किस तरीके की वो घटना थी?
वो घटना जिसमें उनको मुख्य आरोपी बनाया गया है, वो एक किस्म की पूरी साजिश है।
कैसे?
साजिश इसलिए है क्योंकि उसमें ना तो कहीं मेरे पापा हेड हैं उस पूरी ले जाने की टीम को, मतलब लोगों को, उसमें उनको हेड बना दिया गया। फर्स्ट नंबर तो ये। सेकंड बोल दिया गया कि इशारा कर रहे हैं वो कि पत्थर मारो, तो इतने कैमरे हैं, इशारा दिख तो रहा होगा। कैमरा तो जो अपन लोग नहीं देखते, कैमरा तो वो देख लेता है ना। तो ऐसा तो कुछ नज़र नहीं आया, उल्टा नज़र तो ये आ रहा कि वो लोगों को रोक रहे हैं। और ये भी नज़र आ रहा है कि खुद एसपी वगैरह लोग जो हैं वो इन उनसे कह रहे हैं कि आप इनको रोकिए अपनी कौम के लोगों को। ये भी नज़र आ रहा है इशारे से ही, अगर आवाज़ नहीं जा रही होगी, इशारा तो नज़र आ ही रहा ना कि पकड़ के लाए कि आप इन लोगों को संभालिए।
जो हुजूम गया था वो किसके आह्वान पर गया हुआ था?
सदर जो कौम के सदर हैं जावेद अली, उनके कहने पे गया था।
क्या नाम? हम्म। अच्छा, एक उसमें कार्ड भी सोशल मीडिया पे आया था जो सर्किल किया गया था, तो वो कैसे किसके द्वारा प्रिंट किया गया था, कुछ है जानकारी आपको?
नहीं नहीं, मुझे इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है।
अच्छा, आपके पिता, आपके बड़े पापा कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते हैं, पार्षद हैं आज़ाद अली आपके बड़े पापा, उनको भी इस मामले में आरोपी बनाया गया है।
जी। जी।
तो इस तरीके से जो घटना हुई है उसमें आरोपी जो बनाए गए हैं उस पर किस तरीके से आप लोगों की अब बात हुई है पिताजी से या बड़े पापा से?
अभी तो बात तो खैर पापा से तो जब से वो जेल गए हैं तो हो ही नहीं पाई उनसे। और बड़े पापा की तो तबीयत कंडीशन ही सही नहीं है, हार्ट पेशेंट है वो, एडमिट है हॉस्पिटल में वो, तो उनसे भी कोई ऐसी ख़ास बात हो नहीं पा रही है किसी की भी।
क्या हो गया? हम्म।
और पूरा उसमें सब, मैं क्या, मेरे घर वाले क्या, मेरे आसपास के मोहल्ले वाले, हर कोई ये कह रहा है कि इसमें साजिश है, आप लोगों को ही टारगेट किया गया, आपकी फैमिली वालों को ही, कि मेरे पापा, बड़े पापा तो सिर्फ गए थे ना वहाँ पे, मेरे बड़े मेरे जो फैयाज़ चाचा हैं वो तो गए नहीं थे, बड़े पापा के जो बेटे इनायत अली छिद्दू वो भी नहीं गए थे, उनको भी वो जेल में बंद करे हैं, उनके ऊपर भी केस लगा दिया। किस बात का केस लगा दिया वो उनके ऊपर?
आपके परिवार के कितने लोगों को आरोपी बनाया पूरे मामले में?
ऑलमोस्ट सभी है वो इम्तियाज़ अली, मुमताज़ अली, इन लोगों को भी मतलब ले, लपेटे में ले रही है वो। और इनायत अली सिद्धू भाई उनको तो जेल में कर ही दिया। शाहिद अली जो मेरे भाई हैं उनको भी मतलब हर किसी को ले रही, जो है नहीं है हर किसी को ले रही। अब आप खुद बताइए कि साजिश है कि नहीं है कि पूरी फैमिली को ही फंसा रहे हैं।
अच्छा हम्म। आप बार बार एक एक बात कहती हैं साजिश है, साजिश है किसकी ये?
हो सकती प्रशासन की भी हो सकती, उनके ऊपर वाले लोगों की भी हो सकती, किसी की भी हो सकती है। अब कंफर्मेशन तो अपन को है नहीं किसकी है ये साजिश।
नहीं, कोई बुराई वगैरह पहले से हो पुलिस से, प्रशासन से, तो उसका कुछ ऐसा हुआ हो?
अब देखिए अच्छे काम जो करता है लोग तो दुश्मन वै, वैसे ही बनने लग जाते हैं ना, बुराइयाँ लोगों को वैसे ही देखने लगती हैं। अच्छे खुद तो उनसे अच्छा काम होता नहीं है, जो करता है उनको उनका भी डाइजेस्ट नहीं हो पाता ना, तो इसलिए लोग खुद अपने आप अपने मतलब दुश्मन बनने लग जाते
ये बताया जाता है कि जो ये कोठी है, हवेली है, ये आपके पिताजी के नाम है, तो इसमें कुछ और है क्या, किन किन लोगों के नाम है और ये खाली उनकी है या फिर पिताजी करते क्या थे?
हैं। नहीं नहीं, ये उनके भाइयों के भी नाम है, इम्तियाज़ अली और मुमताज़ अली।
हम्म।
चार भाइयों का घर है ये, तीन भाइयों के नाम है ये।
अच्छा।
और कारोबार उन लोगों का काफ़ी सालों से है। पापा मेरे जब हम लोग मतलब मेरी पापा की शादी भी नहीं हुई थी उससे पहले से वो तेंदू पत्ते का काम कर रहे, ऑयल का काम होता है पुराने ऑयल का, उसका काम कर रहे, टायरों का काम।
हम्म।
ये कम से कम लगभग तीस पैंतीस सालों से चलता आ रहा है ये काम। जो लोगों ने कह दिया कि कपड़े बेचते थे, क्या कपड़े बेचने वालों घर नहीं बना सकते क्या? उनके पास पैसा नहीं आ सकता क्या? या कोई बिजनेसमैन इतना अच्छा घर नहीं बना सकता? घर देखी भी तो कितने सालों से बन रहा।
अभी हम देख रहे हैं कि अब कई वकीलों का आना जाना शुरू हो गया है, Supreme Court से भी अभी एक वकील साहब आए, तो ये लोग जब चर्चा करते हैं तो क्या बात निकल कर सामने आती है, आप लोगों को न्याय दिलाने के लिए क्या बातें होती हैं?
Supreme Court से जो आए हैं वकील, उनसे बात यही हुई है, वो कह रहे हैं कि आप लोगों के साथ गलत हुआ है और वो चा वो उन्होंने हम लोगों से बोला है कि वो हम लोगों को न्याय दिलाएंगे, कोर्ट के ज़रिए वो हम लोगों को न्याय दिलाएंगे।
हम्म।
कोर्ट से बड़ा तो कोई है नहीं ना अपने इंडिया में, कॉन्स्टिट्यूशन इंडियन लॉ ही है जिसको हर किसी को मानना चाहिए और मानना ही चाहिए।
कुछ एविडेंस वगैरह तैयार हो रहे हैं, कुछ ऐसा क्या प्लान चला है?
अब वो तो मेरे लॉयर ही बता सकते हैं आपको कि क्या है क्या नहीं है।
अच्छा, अब पिताजी को भोपाल जेल शिफ्ट कर दिया है, तो परिवार में कैसी क्या स्थिति चल रही है, कैसे?
सब परेशान है ऑब्वियसली, अब इतने दूर कर दिया, कैसे लोग जाएं मिलने, लेडीज़ ही ज़्यादा हैं, जेंट्स तो कोई है नहीं। बड़ी मेन मेन लोगों को तो आपने जेल में ही बंद कर दिया, अब कैसे जाए कोई मिलने, ना कोई बात हो पा रही। हम लोग जेल भी कॉल करते हैं कुछ भी तो ना वहाँ से कोई कॉल उठाता है ना कुछ, मतलब कुछ भी नहीं हो पा रहा अभी तो, उनका कुछ भी नहीं पता चल रहा है हम लोगों को।
अच्छा, जैसे आप कह रही हैं कि हमारे घर परिवार वाले सब निर्दोष हैं, तो आप लोगों ने इसकी बात अभी आज 21-22 दिन हो रहे हैं, तो ऊपर कहीं कहीं बात की हो मुख्यमंत्री से या कहीं और आवेदन देना, कुछ मिलना, ऐसा कुछ प्लान नहीं किया?
नहीं
कुछ है क्या ऐसा कुछ?
सर, देखिए हम लोग सिंपल लोग हैं और हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन पे विश्वास रखते हैं। हम लोग संविधान इन सब चीज़ों पे विश्वास रखते हैं, हम लोग और किसी पे नहीं रखते। जो उनका फ़ैसला होगा वो हम लोगों का फ़ैसला होगा।
Thank you. तो इस तरीके से हाजी Shahzad Ali की बेटी ने MP Tak से खास बातचीत की है और बताया है कि उन्हें न्यायालय पर पूरा विश्वास है और न्यायालय हमारे पक्ष में ज़रूर फैसला करेगा। अब देखना होगा कि यहाँ पे जिस तरीके से आरोपी जो बनाए गए हैं उसको लेकर न्यायालय में किस तरीके की प्रक्रिया चलती है। MP Tak के लिए Chhatarpur से लोकेश चौरसिया।